हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आप सभी के पसंद यूट्यूब चैनल Rai Education में। उनहत्तर हज़ार भर्ती अपडेट और आज के मॉर्निंग सेशन में आज के प्रमुख अखबारों से कई महत्वपूर्ण अपडेट को क्लियरिफाई करेंगे, जिनमें प्रमुखता से बात करेंगे उनहत्तर हज़ार भर्ती की इकतीस छः सौ इकसठ भर्ती की, जिसके सापेक्ष दो सौ इकतीस दो सौ सतहत्तर अभ्यर्थियों का चयन लिस्ट जारी हुआ है और इनकी काउंसलिंग की बात और भर्ती प्रक्रिया को आगे बढ़ाने की बात की जा रही है। इकतीस छः सौ इकसठ भर्ती में जिला आवंटन के चक्कर में हाई और लो मेरिट में अनदेखी की गई है। ओबीसी अभ्यर्थी सही जवाब न मिलने से परिषद के अधिकारियों के द्वारा सुप्रीम कोर्ट के लिए वो आगे बढ़ रहे हैं। न नियुक्ति पत्र मिलेगा और न ही विद्यालय आवंटन किया जाएगा। इस इकतीस छः सौ इकसठ के सापेक्ष इकतीस दो सौ सतहत्तर अभ्यर्थियों के लिए प्रत्येक जिले का क्या विश्लेषण है, पूरी इसमें बातचीत करेंगे। बीएसए अधिकारियों द्वारा जो आज के समाचार पत्रों में जारी किया गया है और इसके साथ साथ यूपी सरकार का, उत्तर प्रदेश सरकार का ऑफिशियल घोषणा भी की गई है। और कौन सा शपथ पत्र बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है जो आपसे भरवाना है आपके बेसिक शिक्षा विभाग को, और भी महत्वपूर्ण जानकारी इस वीडियो में। तो चलिए फटाफट सारी अपडेट को क्लियरिफाई कर लेते हैं। तो इसी अपडेट से स्टार्ट करते हैं। उत्तर प्रदेश सरकार ने बेसिक शिक्षा विभाग के अंतर्गत सहायक अध्यापक के उनहत्तर हज़ार रिक्त पदों के सापेक्ष अभ्यर्थियों को पूर्व आवंटित जनपद व आरक्षण को यथावत रखते हुए सहायक अध्यापक के कुल उनहत्तर हज़ार पदों की रिक्तियों के सापेक्ष मेरिट व आरक्षण के आधार पर प्रथम चरण में, यानी ये पहला चरण है, इकतीस दो सौ सतहत्तर पदों पर चयन नियुक्तियां की जा रही हैं। इस बात को बहुत अच्छे से समझ लीजिए कि ये गवर्नमेंट ऑफ यूपी का ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट है जिसके ज़रिए ये ट्वीट किया गया है। और सबसे इम्पोर्टेंट बात ये है कि इसमें एक वर्ड जो सब सबको थोड़ा सा रिलैक्स देगा, ये है प्रथम चरण, यानी कि इसमें अगला चरण सैंतीस तीन सौ उनतालीस का है, लेकिन वो सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट के बाद की बात है। दूसरी इम्पोर्टेंट बात कि जो इकतीस दो सौ सतहत्तर अभ्यर्थी जो भर्ती इकतीस दो सौ सतहत्तर के जो चयनित होंगे, इसमें से जिनका अहर पाए जाएंगे, जिला चयन समिति जिनको अहर मानेगी, उनको तत्काल प्रभाव से 16 तारीख को, ध्यान से समझिएगा, 16 अक्टूबर को, यानी 14-15 को काउंसलिंग है, 16 अक्टूबर को बीएसए ऑफिस में पदभार ग्रहण कराया जाएगा। तो पदभार में न नियुक्ति पत्र होगी, न जिला आवंटन होगा, माफ़ करिएगा, न विद्यालय आवंटन होगा। इसको लेकर कई भर्ती बोल रहे थे कि सर जब नियुक्ति पत्र मिल जाएगी तो उसमें तो आपका ब्लॉक का नाम रहेगा, आपका विद्यालय का नाम रहेगा, वगैरह वगैरह। लेकिन ऐसा नहीं होगा, क्योंकि जो स्थितियां इसमें चल रही हैं, पहली बात तो एक स्थिति है अंतर्जनपदीय तबादला और दूसरी स्थिति है राजनीति। इसको बहुत अच्छे समझिएगा, कुछ लोगों को बुरा लग सकता है लेकिन बुरा मानने वाली बात नहीं है, एकदम स्पष्ट तरीके से समझ लीजिए।
कि इस समय है आपके उपचुनाव हैं, ठीक है, और उपचुनाव के मद्देनज़र रखते हुए, क्योंकि विरोध इतना ज़्यादा हो रहा है अभ्यर्थियों द्वारा, जिसको लेकर ये बड़ा फैसला ले लिया गया है। और क्यों लिया गया है? चुनाव की वजह से। क्यों? क्योंकि मैक्सिमम लोग विरोध में ना उपस्थित हों, क्योंकि इसके पहले उपचुनाव में इस सरकार ने मुंह की खाई है, इसी वजह से ये काम किया जा रहा है। दूसरी इंपॉर्टेंट बात समझ लीजिए कि बीएसए कार्यालय पर ही आपको क्या किया जाएगा, पदभार ग्रहण कराया जाएगा। ये आपके कल के प्रेस नोट में भी, पहले मैं प्रेस नोट दिखा देता हूँ, फिर आज के मॉर्निंग न्यूज़पेपर में भी बात मेंशन की गई है, उसको भी दिखा देता हूँ आप लोगों को, ताकि आप लोगों को सेटिस्फाइड हो जाएं आप सभी इन सभी चीज़ों से। तो इम्पोर्टेंट बात है कि प्रेस नोट पहले देख लेते हैं। तो कल जो जारी किया गया था आपका प्रेस रिलीज़, उसमें एकदम स्पष्ट तरीके से मेंशन था। यहाँ पर अगर आप फोर्थ पॉइंट पढ़ेंगे कि जनपदीय चयन समिति चयन सूची में सम्मिलित अभ्यर्थियों के शैक्षिक प्रशिक्षण एवं अन्य अभिलेखों की जांच कर जो अहर पाए जाने की स्थिति में नियुक्ति पत्र निर्गत करते हुए जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी कार्यालय में कार्यभार ग्रहण कराया जाएगा। यानी बीएसए ऑफिस में ही आपका कार्यभार ग्रहण वहीं कराया जाता है और वहीं से नियुक्ति पत्र निर्गत किया जाता है। लेकिन यहाँ पर क्या हो रहा है कि यहाँ पर आपका जिला चयन समिति आपको उस स्थिति में नियुक्ति पत्र निर्गत करते हुए जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी कार्यालय में आपका पदभार ग्रहण कराया जाएगा। एक पहला चेंज यहाँ पर। दूसरा चेंज कि विद्यालय आवंटन के संबंध में पृथक से निर्देश निर्गत किया जाएगा। यानी कि जब आवंटन आपको कौन सा विद्यालय मिला है वो बाद में आपको ये चीज़ सूचना दी जाएगी, ठीक है। तो ये सूचना कब दी जाएगी? पहली बात तो ये कि जब तक आपका अंतर्जनपदीय तबादला चल रहा है तब तक कोई विद्यालय आवंटन नहीं होगा। उसके समाप्त होने के बाद किस विद्यालय में क्या स्थिति चल रही है, फिर उसके हिसाब से आपका आपको वरीयता दी जाएगी विद्यालयों की, फिर आपको चूज़ करना पड़ेगा, फिर वहाँ से आपको विद्यालय आवंटन होगा, ठीक है। ये केस हो गया। दूसरा केस कि सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट भी अपने आप में इसमें इम्पोर्टेंस क्रिएट करता है। वो क्यों? क्योंकि सुप्रीम कोर्ट का अगर जजमेंट आ गया और आपको विद्यालय आवंटित हो गया और विद्यालय में आपने पढ़ाना प्रारंभ कर दिया, फिर वहाँ से सुप्रीम कोर्ट से कुछ या कुछ अन्य अगर अपडेट आ जाती है, सुप्रीम कोर्ट से कुछ और भी जजमेंट आ जाता है कुछ अलग से, तो कहीं ना कहीं ये सबको हटाना पड़ेगा वहाँ से विद्यालयों से, तो कहीं ना कहीं एक थोड़ा सा पेचीदा मामला हो जाएगा, बहुत चीज़ें यहाँ पर करनी पड़ेंगी। तो इन सभी चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए आपका बीएसए कार्यालय में पदभार ग्रहण कराया जा रहा है और अलग से आपको विद्यालय आवंटन के संबंध में पृथक से निर्देश निर्गत किए जाएंगे, ठीक है। तो ये आपको इम्पोर्टेंट तरीके से पता चल गया, इसको समझ लीजिए। और यही बात आज के न्यूज़पेपर में भी है कि विद्यालय आवंटन बाद में होगा, जांच में अहर अभ्यर्थियों को बेसिक शिक्षा अधिकारी कार्यालय में ही नियुक्ति पत्र देकर कार्यभार ग्रहण कराया जाएगा और विद्यालय आवंटन का आदेश अलग से जारी किया जाएगा, ये बात समझ लीजिए, ठीक है। अंतर जिला तबादला न मांगने का सब, सबसे इम्पोर्टेंट बात, ये शपथ पत्र सबको इम्पोर्टेंटली देना पड़ेगा कि हर अभ्यर्थी को सौ रुपये का नोटरी शपथ पत्र लिया जाएगा। उनकी ओर से दी गई सभी सूचनाएँ सही हैं और वे अंतर जिला तबादले की मांग नहीं करेंगे। अभ्यर्थी को मूल अभिलेख जमा कराने पर रसीद दी जाएगी और उसका नाम पंजिका में दर्ज होगा। इसके लिए आपके जो वहाँ पर अधिकारी नियुक्त हो रहे हैं वो हर अभ्यर्थी से दो तीन दो दिन बाद स्वास्थ्य प्रमाण पत्र भी लिया जाएगा वहाँ से, ठीक है ना। तो ये सबसे इम्पोर्टेंट बात है आप लोगों के लिए। और ज़िलों को भेजी जाएगी अभ्यर्थियों की सूची आज ही भेज दी जाएगी, ठीक है। कल आपको चयनित लिस्ट देखने को मिली और एक दिन का आपको मौका दिया गया ताकि आप डिमांड ड्राफ्ट अपना बनवा लीजिए। जिनको डॉक्यूमेंट्स में कुछ प्रॉब्लम है या जिनको अपना आ, कह सकते हैं कि मार्क डिग्री निकलवानी है, डिग्री नहीं है तो आप अपना आ, जो छः महीने के लिए वैलिड होता है वो प्रमाण पत्र वहाँ से निकलवा सकते हैं वगैरह वगैरह, है ना। तो प्रोविजनल का तो जो काम है, अगर आपको डिग्री नहीं है तो प्रोविजनल ले लीजिए। कुछ लोग मुझे कमेंट कर रहे थे सर प्रोविजनल मेरा एक्सपायर हो चुका है, छः महीने हो चुके हैं, तो आप पुनः जाकर अपने विद्यालय संबंधित महाविद्यालय से या संबंधित विश्वविद्यालय से आप संपर्क कर सकते हैं और वहाँ से प्रोविजनल की मांग कर सकते हैं। दूसरी इंपॉर्टेंट बात कि आपका जो कैरेक्टर सर्टिफिकेट है, इसके अलावा आपका जो दस रुपये का स्टाम्प है जिसमें आपने त्रुटियाँ दिखाई हैं और सौ रुपये का जो स्टाम्प है जिसमें आपने शपथ पत्र, ये सबसे इम्पोर्टेंट यही शपथ पत्र है सौ रुपये वाला, जिसमें आप उद्घोषणा करते हैं कि जितने डॉक्यूमेंट्स हैं सारी चीज़ें मेरे जानकारी में सत्य हैं वगैरह वगैरह, और मैं कभी भविष्य में अंतर जिला तबादले की बात नहीं करूँगा या मांग नहीं करूँगा, ये वगैरह सारी चीज़ें। तो ये इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए। और क्या-क्या लेके जाना है ये आपको पता है, डिमांड ड्राफ्ट आपका रहेगा, बाकी जितने मूल अभिलेख हैं वो रहेगा आपका। अगर आप विशेष आरक्षण के अंतर्गत हैं, जैसे एक्स सर्विसमैन हैं, फ्रीडम फाइटर हैं, तो उसका प्रमाण पत्र आपका लगेगा। इसके अलावा आप सभी को अपने दो सेट अपने डॉक्यूमेंट्स लेकर वहाँ पहुँचिएगा, फाइल अच्छे से तैयार कर लीजिएगा, ये इंपॉर्टेंट बात है, ठीक है। इस न्यूज़पेपर में मेंशन किया गया है कि मनचाहा जिला देने में भरी सीटें, कई पद खाली, लखनऊ, गाजियाबाद व वाराणसी के सभी पदों पर चयन, प्रदेश के अन्य जिलों में छिटपुट अभ्यर्थी आवंटन सूची में है। अब छत्तीस हज़ार पाँच सौ नब्बे अभ्यर्थी प्रतीक्षा प्रतीक्षा सूची में यहाँ पर बताया जा रहा है कि परिषद की ओर से नया जिला आवंटन होने के बाद सड़सठ आठ सड़सठ अभ्यर्थियों की सूची से पहले चरण में छत्तीस हज़ार पाँच सौ नब्बे अभ्यर्थी प्रतीक्षारत हुए हैं। उनका जिला आवंटन शीर्ष कोर्ट में लंबित याचिका पर अंतिम निर्णय आने के बाद ही होगा। ज्ञात हो कि इससे पहले अड़सठ हज़ार सात सौ चौवन को निराश होना पड़ा था। ये अड़सठ हज़ार सात सौ चौवन वो हैं जो एक लाख छियालीस हज़ार वाले हैं, ठीक है। तो इसको लेकर आप लोग परेशान ना होइएगा।
अब प्रत्येक ज़िले में कहीं पर 10 प्रतिशत सीटें भरी गई हैं, कहीं पर 11 प्रतिशत, कहीं पर 15 प्रतिशत, कहीं पर 20 प्रतिशत, कहीं पर 50 प्रतिशत और कहीं कहीं पर पंचानवे से लेकर 100 प्रतिशत तक सीटें भरी गई हैं। तो एक तो इनका जियो जो था उस जियो में मेंशन था समानुपातिक शब्द, ठीक है ना। यही शब्द जो है सबसे ज़्यादा लोगों को परेशान करता है, या सब लोग इसकी डेफिनेशन ढूंढते रहे, लोगों से पूछते रहे कि इसका क्या मतलब है और ये कैसे होगा, ठीक है। और यही शब्द सबको घुमाता आया, अंत में अधिकारियों को भी यही शब्द घुमाया और उन्होंने अपने तरीके से समानुपातिक को नज़रअंदाज करते हुए सारे काम किए हैं, सारे कार्यक्रम उन्होंने संपादित किए हैं। तो कहीं ना कहीं ओबीसी अभ्यर्थी जो हैं, इससे नाखुश जो भी अभ्यर्थी हैं, और मोस्टली जो ओबीसी अभ्यर्थी, क्योंकि आज के न्यूज़पेपर में दिखा दूं पहले, तो न्यूज़पेपर में यही मेंशन है कि नाराज़ ओबीसी अभ्यर्थी जाएंगे सुप्रीम कोर्ट। वो इकतीस दो सौ सतहत्तर चयनित अभ्यर्थियों को नियुक्ति देने का विरोध कर रहे हैं और अभ्यर्थियों की प्रक्रिया को आपके राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग के आदेश की अवहेलना बताते हुए सुप्रीम कोर्ट में याचिका दाखिल करने का निर्णय किया इन्होंने। आरक्षण एमआरसी लीगल टीम के सदस्य राजेश कुमार ने भी इस पर ओबीसी अभ्यर्थियों को निम्नानुसार लाभ नहीं मिला है, इसकी बात की है। तो देखिए, सबसे इम्पोर्टेंट बात है कि सरकार ने कैविएट तो दाखिल किया ही है, चाहे आपका लखनऊ खंडपीठ हो चाहे इलाहाबाद हाई कोर्ट हो। अब इसमें बात आगे बढ़ेगी। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, सरकार न जी अभी तक विद्यालय आवंटन की बात कर रही है, क्यों नहीं कर रही है? क्योंकि उनको पता है सुप्रीम कोर्ट के आदेश के अधीन ही सारे काम होंगे, तो क्यों हम अपने पेंच को ज़्यादा फंसाएं। सिर्फ और सिर्फ चुनाव को मद्देनज़र रखते हुए ये काम किया गया है, विरोध ना हो इसलिए किया गया है और सकुशल सारी चीज़ें हो जाएं। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, जब आपको विद्यालय आवंटन ही नहीं करना है और सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट के ऊपर ही डिपेंड करना है, तो सबको यही काम कर देना चाहिए था भाई, विरोधाभास तो सबका था, ठीक है। और सभी लोग साठ पैंसठ पर ही योग्य हैं, क्योंकि सड़सठ आठ सड़सठ की चयनित लिस्ट जो बनी है वो साठ पैंसठ पर है, ठीक है। तो सुप्रीम कोर्ट से जो जजमेंट आएगा साठ पैंसठ, तो ही जिनको ये आप पदभार ग्रहण करा रहे हैं इकतीस दो सौ सतहत्तर अभ्यर्थियों को, वो इसी अगर इस पर आर्डर आता है साठ पैंसठ पर तो ही वो वैलिड होंगे, और तो ही सैंतीस तीन सौ उनतालीस जो रिमेनिंग अभ्यर्थी हैं सड़सठ आठ सड़सठ के में वो वैलिड होंगे, और नहीं तो फिर दोनों नहीं वैलिड होंगे। तो सब लोग बराबर से देखिए, जिला मुझे जो लगता है व्यक्तिगत तौर पर कि सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट के बाद ही सबको एक साथ विद्यालय आवंटन किया जाएगा, ये मुझे जहाँ तक लगता है सड़सठ आठ सड़सठ सबको। लेकिन अभी देखने वाली बात होगी और आज का दिन बड़ा होने वाला है, आने वाला दिन भी बड़ा होने वाला है, तो कहीं ना कहीं लेटेस्ट अपडेट के लिए बने रहिए। जो भी इंपॉर्टेंट अपडेट होगी आपको प्रोवाइड कर दी जाएगी। Best of luck, thank you so much.